नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल Asclepius Ayurveda में। दोस्तों, आज के सेशन में हम आपको जानकारी देंगे Awpl agriculture के products की जानकारी। जी हाँ दोस्तों, AWPL company के द्वारा हाल ही में बहुत सारे एग्रीकल्चर के Products लॉन्च किए गए हैं, जिसमें Agro 90 है, इको हरियाली है, Bhuvita है, Pgpr है। हम इन सारे Products के बारे में आपको जानकारी देंगे आज के सेशन के माध्यम से। इसके अलावा जो आज का सेशन है, आप देख सकते हो AWPL company के साइट से ही हम इसकी इसकी बात करेंगे और इसके साइट पे जो भी Products दिए गए हैं एग्रीकल्चर के चारों Products, उनके प्राइस details, उनके सेल पॉइंट्स, उनकी कितनी क्वांटिटी है, इसके अलावा क्या-क्या Benefits है, इन सारी बातों की चर्चा आज के वीडियो में हम करेंगे। तो आइए दोस्तों, हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और नेक्स्ट आप देख रहे हो यहाँ पर जैसे स्क्रीन को हम ड्रैग कर रहे हैं, यहाँ पर आप सबसे पहले देख रहे हैं जो प्रोडक्ट है उस प्रोडक्ट का नाम है इको हरियाली। जी हाँ दोस्तों, इको हरियाली प्रोडक्ट है। और सबसे पहले हम बात कर लेते हैं प्राइस details के बारे में। तो यहाँ पे प्राइस details में आप देख रहे हो कि इको हरियाली का प्राइस details है ग्यारह सौ चौवन रुपया एम आर पी प्राइस है। डी पी प्राइस इसका नौ सौ बासठ रुपया है। और इस प्रोडक्ट को जब आप परचेज करते हो कंपनी के द्वारा तो कंपनी आपको सिक्स एस पी छः सेल पॉइंट देती है। और इस प्रोडक्ट की क्वांटिटी जो है ये 500 ग्राम का प्रोडक्ट है। अब हम बात करते हैं दोस्तों, इको हरियाली है क्या, इसके अलावा इसका हम क्यों इस्तेमाल करें, इसके इस्तेमाल से हमें क्या-क्या Benefits है, इसकी चर्चा हम करेंगे। तो सबसे पहले हम बता दें कि यदि आपके बीजों का अंकुरण सही से नहीं हो रहा है, कोई बीज जल्दी से अंकुरित नहीं हो रहा है, उस समय आपको इको हरियाली जो प्रोडक्ट है उसका इस्तेमाल करना है। ये पौधों के जड़ों में जाता है और जो पौधों के लिए लाभदायक जीवाणु होते हैं उनकी मात्रा को इंक्रीज करता है। इसके अलावा जड़ों की वृद्धि करता है, बहुत जल्दी से जड़ जड़ों की वृद्धि कर देता है ताकि पौधा स्टे हो सके। नेक्स्ट है कि भूमि में जो भी मुख्य और सूक्ष्म पोषक तत्व होते हैं जो कि आसानी से पौधों तक नहीं पहुंचते हैं, उनको पहुंचाने में भी ये सहायक है। इसके अलावा यदि भूमि में जल धारण की क्षमता कम हो गई है तो उस क्षमता को भी ये इंक्रीज कर देता है। इस प्रोडक्ट को इस्तेमाल करने के लिए आपको पानी में इसका घोल बनाकर फसलों पर छिड़काव करना है। और ये जो 500 ग्राम का है, आधा केजी का जो पैकेट है, ये प्रति एकड़ की दर से यूज होगा। नेक्स्ट प्रोडक्ट की यदि हम बात करें तो नेक्स्ट जो प्रोडक्ट है आप देख रहे हो स्क्रीन पर, उसका नाम है Pgpr। Pgpr actually क्या है, यहाँ पर उससे पहले हम देखेंगे कि Pgpr product का जो एम आर पी प्राइस है पाँच सौ इक्यासी रुपये है, डिस्ट्रीब्यूटर प्राइस चार सौ चौरासी, और इसको जब आप परचेज कीजिएगा तो थ्री सेल पॉइंट्स मिलेगा कंपनी की तरफ से। इसके अलावा ढाई सौ एम एल का ये प्रोडक्ट है, ये लिक्विड फॉर्मेट का है।
अब आइए हम बात करते हैं कि Pgpr होता क्या है। तो दोस्तों एग्रीकल्चर के टर्म में Pgpr का मतलब होता है प्लांट ग्रोथ प्रमोटिंग राइजोबैक्टीरिया। और एक बात और बता दें, ये सभी प्रकार के फसलों के लिए उपयोगी प्रोडक्ट है, फसलों की वृद्धि के लिए आवश्यक है। ये पौधों का संपूर्ण विकास करता है, होल विकास, जैसे उनके जड़ों में वृद्धि हो करना हो, तनों में या पत्तियां जो है वो सही नहीं दिखाई दे रही, मतलब पूरी तरह से पौधे को पूर्ण विकास ये करता है Pgpr. इसके अलावा बीजों के अंकुरण तथा यदि फूल वगैरह गिर रहे हैं तो उसको भी ये सही करता है, उस समय हम इस Pgpr का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये पौधों में प्रतिरोधक क्षमता को इंक्रीज़ कर देता है और इस प्रोडक्ट का भी जो इस्तेमाल है प्रति एकड़ की दर से करना है ढाई सौ एम एल को, और कम से कम 200 लीटर पानी में इसको मिलाकर पौधों पे छिड़काव करना है। नेक्स्ट आप देख रहे हो नेक्स्ट प्रोडक्ट Agro 90, और Agro 90 के भी Benefits के बारे में हम बात करेंगे। उससे पहले हम बात कर लेते हैं इसके प्राइस Details के बारे में। तो प्राइस Details में आप देख रहे हो दोस्तों कि एम आर पी प्राइस जो है पाँच सौ इक्यावन रुपये है, डी पी प्राइस 459 है और इस प्रोडक्ट को जो आप परचेज कीजिएगा तो टू सेल पॉइंट्स आपको मिलेंगे। इसके अलावा ये 500 एम एल का प्रोडक्ट है। अब हम बात करते हैं इसके Benefits के बारे में कि इस प्रोडक्ट को जब आप इस्तेमाल कीजिएगा तो आपको क्या Benefits मिलता है। तो Agro 90 जो है ये इको फ्रेंडली प्रोडक्ट है और नॉन आयनिक सिलिकॉन स्प्रेडर है और ये पौधों में सिलिकॉन की कमी को दूर करता है। जब भी, भी फसल की बुआई या फसल के पकने का समय है उस समय आप इसको इस्तेमाल कर सकते हो। इसके अलावा पौधों और फसलों के लिए ये गैर प्रतिक्रियाशील आधारित स्प्रे है और ये कीटनाशकों और उर्वरकों के साथ एक समान मिश्रण में फैलाव में सहायक है। यदि हम इस्तेमाल के तरीके की बात करें तो ये प्रति एकड़ खेत में इस्तेमाल होगा। स्प्रे करना हो तो पानी में आपको मिला के करना है, यदि मिट्टी में यूज करना है तो one point two five M L पर लीटर वाटर के साथ इसको यूज करना है और यदि स्प्रे करना है तो zero point five M L पर लीटर वाटर के साथ इसको आपको यूज करना है। नेक्स्ट हम जो प्रोडक्ट की बात करेंगे, आइए देखते हैं स्क्रीन को ड्रैग कर कर। और जो चौथा प्रोडक्ट है और लास्ट प्रोडक्ट है Bhuvita. Bhuvita प्रोडक्ट है। और आइए इसके Benefit से पहले हम इसके प्राइस Details के बारे में हम चर्चा कर लेते हैं। क्या प्राइस Details है Bhuvita का। तो इसका एमआरपी प्राइस है पाँच सौ इक्यावन रुपये, डीपी प्राइस है फोर फिफ्टी नाइन और इस प्रोडक्ट का सेल पॉइंट है टू एस पी और इसकी क्वांटिटी है फोर के जी। ये चार के जी का प्रोडक्ट्स है Bhuvita. ये क्या है इसके बारे में हम जानते हैं। Bhuvita एक्चुअली इसको हम कह सकते हैं सॉइल कंडीशनर है ये। वन मिनट, जी, ये क्या है, सॉइल कंडीशनर प्रोडक्ट है और ये नमी को अधिक समय तक भूमि में बनाए रखता है। Bhuvita जो है फसलों की पैदावार को बढ़ाने में सहायक है और जो भी हमारे भूमि में पोषक तत्वों की कमी हो गई है वो पोषक तत्वों को इंक्रीज़ करता है। इसके अलावा जो फिजिकल स्ट्रक्चर है भूमि का उसको सुधारता है और जो जीवाणु होते हैं, फ्रेंडली जीवाणु जो होते हैं, जो पौधों के लिए अच्छे साबित होते हैं, उन जीवाणुओं की संख्या को ये इंक्रीज करता है। और इसके अलावा ये भूमि का जो पीएच वैल्यू होता है उसको ये कंट्रोल करता है, उसको सही रखता है। भूमि में आवश्यक कार्बनिक पदार्थों को ये बढ़ाने में सहायक है। और यदि हम Bhuvita को इस्तेमाल के तरीके के बारे में बताएं तो इस चार केजी के प्रोडक्ट को प्रति एकड़ के दर से यूज करना है। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा? आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। और ये सभी जो प्रोडक्ट हैं ये Awpl Asclepius Wellness private limited company के एग्रीकल्चर कैटेगरी के प्रोडक्ट्स हैं और आप इनके प्राइस डिटेल्स, इसमें एमआरपी प्राइस क्या है, कंपनी के द्वारा डिस्ट्रीब्यूटर प्राइस कितना तय किया गया है, इसके अलावा सेल पॉइंट्स क्या कंपनी देती है, कितनी क्वांटिटी के प्रोडक्ट्स हैं, इसके बारे में आप जानें। इसके अलावा इस प्रोडक्ट के क्या benifits है, ये क्या प्रोडक्ट्स है, इसके बारे में हमने जानकारी दिया। देन आपको जानकारी इस वीडियो में मिला कि इस प्रोडक्ट का इस्तेमाल आपको कैसे करना है। और भी किसी तरह का क्यूरी होगा तो आप मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर मेरा कॉन्टैक्ट नंबर भी दिया हुआ है, वहाँ से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा इससे रिलेटेड और भी जानकारी चाहिए तो चैनल में विजिट कर कर और भी एग्रीकल्चर के प्रोडक्ट्स के बारे में सेपरेट वीडियो भी बनाया गया है। हर प्रोडक्ट का एक एक सेपरेट वीडियो बनाया गया है, आप उसको देखकर इसके और भी benifits और इस्तेमाल के सही तरीक़ों के बारे में जानकारी आप ले सकते हैं। और वीडियो के एंड में दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा और जो दोस्त चैनल में नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि हम इसी तरह समय समय पर नए नए वीडियो लाते रहें आपके लिए। और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिए। किसी तरह का सुझाव देना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए। तो मिलते हैं दोस्तों इसी तरह के नए वीडियो और नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।